बिस्मिल्लार रख्मर रहें साइकिनर बियोलोजी चापने नमबर 22 के निदर आज हम एपिस्टैसी बमबय फिनो पाइप और इस भहिची बारें बात करेंगे शर्टिंग फ्रॉम एपिसटैसी एपिसटैसी विद्स श्यक्रेक क्या होता है सिम्पल है कि कोई भी जीन है वह अपने आपको एक्सिप्रेस करता है को हम च्पारें है छीन को हम कहते हैं जीनिटेफ to कैया है अद्धिक एन आ इसको कहला है जिसके एक법 प्याँ उसको हम ऽे तिजоминаं कि कि और जो पर डिए नै में ओता है और जो फिनो टैप है यह प्रोटीन होती है ठीक है के लाइक DNA का sequence है जो के आगे प्रोटीन बनाता है और बीच में आपको पता है कौन कौन से process चाहिए होते हैं मसले इसके सबसे पले Transcription होती है फर्स स्टेज पे फिर सेकंड स्टेज पे इसमे Translation होती है ठीक है फिर थर्ड स्टेज होता है एक post Translational Modification ठीक है जो के mostly Golgi bodies के दर होती है Golgi bodies के दर होती है ठीक है के यह अगर उसके साथ बाल दफा क्या होता है के like sugar attachment होती है Sugar attachment अब sugar तो बाडी में नहीं बनती लेकिन बाल दफाई होता है protein के साथ sugars attach होती है या फिर lipids की attachment होती है ठीक है तो यह जो further attachments होते हैं यह सारी पोस्ट ट्रांस्लेशनल ठीक है so अगर genotype ठीक है लेकिन phenotype खराब है उसे अप क्या कहोगे that is epistasis ठीक है के यदि कोई भी genotype है अगर इस पात्वे में ना ठीक है for example एक कोड जीन इन वालब है for example ठीक है अगर for example यह first gene है यह second gene है first gene का जोसा असर है वह second gene की वजह से express होगा ठीक है इससे आप epistasis कहोगे यह अगर second gene नहीं होगा first gene मजूद है लेकिन वह अपने आपको express नहीं कर पाएगा that is epistasis ठीक है अब इससे आपने dominance में नहीं लेना ठीक है मसलन यह जो gene है यह से different है they are not allele, one gene one and gene two are not allele ठीक है जबके dominance, co-dominance, over dominance के अंदर allele के बारे में हमने बात किए इससे पिछले lecture के अंदर ठीक है तो epistasis किया है कि एक gene का effect दूसरे gene के वज़ा से यह नहीं मतासिर हो रहा हो ठीक है interfere कर रहा हो है second gene, first gene के calling effect के साथ, expression के साथ interference कर रहा होगे ठीक है और इससे आप confuse नहीं करोगे और इसकी वज़ुहात मैंने आपको बता दी है कि transcription required होती है, translation है, post translation modifications है, तो यह नहीं इस में कही second gene involved हो सकता है, इस सारे process के अंदर कही second gene है या इसे बाज का बंबाई blood group भी कहते हैं, बंबाई phenomena कर लेते हैं या फिनो टाइप करते हैं फिनो टाइप, या बाज के बंबाई blood group भी कहते हैं इसमें होता है कि जो abio blood group system है, ठीक है जी यह chromosome number 9 पर होता है it is better on the chromosome number 9 से लेकिन एक और gene है, ठीक है जो कि chromosome number 16 में होता है जिसे हम h gene कहते है, chromosome number 19, 16, 19, 19 so h, एक कह लें के gene है जो कि required होता है कि जो abio attach हो रहे हैं ठीक है यह यह यहां पर बनावाए कि यह ब्लड ग्रुप्स जो यहां पर रहना एंटिजन ने आके attach होना अच्छा है, यह a, यह b, यह o है, sorry, a, b, o अच्छा, इसमें कहों कर कि शुगर के molecules आप वह नहीं आएंगे से यह h gene हैं यहां यहां पर बनावाएं ना a के साथ यह h gene antigen आ रहा है b के साथ यह bumbae के साथ अगर आप देखें तो इसके दर एक sugar molecule मुझूद नहीं है ठीक है तो शुगर मालकुल नहीं है तो उसके साथ फिर जो एंटीजन वह अटेज नहीं होती उनके साथ आके वह एंटीजन अटेज नहीं होती ठीक है यानि ये A है ये B है ये सारा structure H है ये A है ये B है और ये H है तो अगर H के साथ A अटाइच है तो अमरे पस A blood group है अगर H के साथ B अटाइच है तो अमरे पस B blood group है लेकिन अगर H के साथ कोई भी अटाइच नहीं है जिसे हम O blood group करेंगे लेकिन H का अब sugar ही मुझूद नहीं है ठीक है बेशेक अब ब्लॉड ग्रॉप इसका ए हो यानि ए का जीन मुझूद है लेकिन वह अब इदर एच की शुगर मुझूद नहीं है तो एटेश नहीं हो सकता कि हो थोनिक हो फिर डेकिन वह उसके साथ अट नहीं हो इसके साथ अटेश नहीं होरा ॡाक यह आटेशमें यह चैसे इसके साथ नहीं होत एकर प्लॉड की सही, ओके, इसका क्या मतलब है यह अगर आप इसे लास में कहोगे, यह यह फिनो टीपिकली ओ है, ठीक है कि ब्लड गुरुप इसका ओ है, बट जीनो टीपिकली इसका ब्लड गुरुप ए है, सही, सो यह हो गया, बंबाय फिनो टाइप, अब एक और मेकनिजम जिसे आप प्लियो ट्रॉपी कहते हैं, प्लियो ट्रॉपी, इसमें भी वही एपिस्टैसिस वाला त्रीबन रोल होता है, क्या होता है कि अगर एक जीन, ठीक है, थोड़ा सा मुखले बबल के, इसमें कहा है कि अगर सिंगल जीन, यानि जीन, KOS, वन और मॉर refuses, ज़ा एफक्टैस्ट, या कवर की जगा आप कहलें, affects two or more traits okay, simple, के एक gene A है ठीक है ये आई कलर डील कर रहे है सही लेकिन आई के साथ साथ ये है के कलर को भी डील करता है ये skin की कलर को भी डील करता है तुम ये pleiotropy कहलाएगी तो ठीक है, a simple example देने के वादे आगबता है ठीकिन इसकी जो actual example है वो ड्रॉजफिला के नदर है ड्रॉजफिला के अंदर एक जीन है जो के white eye gene होता है जीन ठीक है, white eye gene जो उस आज़ा है shape of sperm को भी storing जो स्पर्म स्टोरिंग उसको भी छॉन्रोल करता है इसी आप मसलद W-IW gene है वो white gene है लेकिन ये shape of sperm storing organ को भी डेल कर रहे है ठीक है shape of sperm storing organ को भी डूल कर रहे है ठीक है इस तरह अगर जो हमारे हमें human gene है जो growth को control करता है ठीक है हमें gene a far growth कर लैं for growth यह also हमारे height को भी deal कर रहा होता है यह influence कर रहा होता है यह इसका affect आ रहा होता है है साथ-साथ हमारे weight पे भी इसका फारइक होता है सभी है इस तरह जो cats है चैट्स के दर एक जीन है अलील है डव्यू से ये वाइड बनाता था है ठीक के कलरब़ाइड करते है से लेकिन ये डीफनेस काज कर रहे ऐसके साथ या यह वहरा पन उनके अंतर आ जाता है से और फिर नगर ww की केंडिशन हो, homozyg así पेंड तो फिर इसके अंदर milanocytes भी बनते हkeln ये milanocyte की production मैं होता है और ये ही hearing इंदर भी इस्तमाल हो ठाए है hearing, सेंस sound तौट भी उध हो missile यह नहीं बहुत सी एक्जेम्पल है जिसके तरह आप कहसे तो एक जीन जोंस है वो multiple traits को डील कर रहा होता है ठीक है जिसके multiple phenotypic effects आ रहे होते हैं इसे आप pleiotropic के होगे हैं सही है अब हम जलते हैं continuously varying trait में continuously वेरिंग trait simple के जो vary करते रहते हैं परसन तो परसन उनमें फरक आता ही रहता है ठीक है मसलन इसकी example के skin color ठीक है height सही है या फिर आप कहलें के weight सही है weight अलबता चला है इतना phenotype में नहीं आता लिए चलें फिर भी आप इसे डा सेते हैं skin color है height है weight है या आप कहलें के shape of seeds है color of seeds है ठीक है जिससे ना गुंदम के दाने का color होता है तो यह continuously varying traits होते हैं और यह जायतर होते है polygenic traits polygenic traits polygenic traits polygenic से क्या मुलाद है कि एक से ज्यादा genes इसे control कर रहे होते हैं ठीक है मसलन जो हमारे heart के genes है वो यह काफ़ी चीन से control होते हैं यह इस तरह color के genes हैं मसलन जो grains होते हैं ना ठीक है कहलें कि गुंदम के दाने जोंसे हैं और वो wheat grains इसे आपको उसके लिए genes होते हैं AABBCC ठीक है यह dark red color होते है dark red color of grain तो इस तरह अगर इसकी जगह पे AABBCC होगा तो यह light pink color हो जाएगा तो यह polygenic traits हैं सभी इसकी examples में आपके सामने color है, height है, weight कह सकते हैं और skin color कह सकते हैं इस example दीव है कि for example यह continuous variation के लिए आपके पास एक bell shape graph आता है bell shape graph for example अगर आप height देखते हैं ठीक है, woman की जगह पर यहाँ पर student कहरें student in this class आप अपने class के student की height देखेंगे आपके सेंटर के तर आपके पीक नदर आएगी बकायास के मुकाबले में कहा होते जाएगे ठीक है, so अच्छा इसमें एक आप निचे समझते हैं कि इसके दर कोई dominance relations नहीं होते यानि जो polygenic trades है polygenic trades या जिसे हमने continuously varying trades का है यह कोई do not show dominance dominance यानि यह नहीं है कि अगर black का जीन जादा है तो colorist वरे से black जादा आ रहा है अच्छली यह बात नहीं है इसमें किस तरह example किस तरह परूब करेंगा एक था हमारे पास AABBCC यह नहीं यह dark color के हैं ठीक है और एक AABBCC यह pink color के हैं तो इसमें हमारे पर जो पहली generation आई F1 generation यह P1 थी यहां पर क्रासिंग के बाद जो हमारे बस F1 आई ठीक है वह AABBCC यह dark और पिंक के नहीं इसे आप कहते हैं light क्याने के color में आजाती है ठीक है ना pink होती है ना dark बलके light red से color में आजाती है अब अगर हमने अगर इसमें dominance होता है अगर हमने dominance से differentiate करना है करते हैं कि F1 cross F1 तबारा करते हैं ठीक है तो इसके अंदर हमरे पर जो मिलते हैं उसमें चारों किसम के आजाते हैं F1 आप हम पूरा तो क्रास नहीं कर से लेकिन आपको बस जाने के लिए कि इसके अंदर हम रपस dark color के भी आएंगे ठीक है red color के भी आएंगे light red के भी आएंगे और pink color के भी आएंगे तो इस तरह चारों color बीच में से निकला रहते हैं तो इसका क्या मतलब है कि यह अलेज अलेज अलेज़ अलेज़ हैं और एक दूसरे के पर कोई dominance का character नहीं शोग कर रहे है ठीक सो यह mind में रखने है आप नहीं के dominance नहीं है basically यह अलेज़ अलेज़ है अच्छा इसके लावा हमारी जो human height है यह complex polygenic trait है क्या मतलब complex polygenic के बहुत सी genes इसमें role play कर रहे होते हैं सही है और इसमें भी आपको पस bell shape graph आता है अगर आप जिस आपने अपर देखा है कि अगर आप उसको note करें graph को तो वह आपको bell shape graph देगा और दूसरा human skin जोन से है human skin color ठीक है यह भी three or more than three pair of genes जोन से है three to six pair of genes control कर रहे होते है ठीक है जी control करते है सही है अच्छा यह यह जो bell shape आ रहा हम है पस graph ठीक है इसी आप frequency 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 histogram भी कहते है frequency histogram frequency histogram के simple graph होता है ठीक है जिसके अंदर आप एक x-axis होता है y-axis होता है frequency histogram कहते है कि यहां पे आप range of phenotype लेते हो ठीक है अगर हम phenotype height की बात करें तो आप कहते हो जी for example four four inch four inch six inch eight inch ten inch twelve inch fourteen inch इस तरह से और जो y-axis है यह population size को बताते है ठीक है number of individual कहरें simple population size यह number of individual कहरें तो इस तरह आप की प्लाटिंग होती है for example यह frequency इस तरह आप ग्राफ बनताए सकतेíllिए कलर बगैरा है कलर کی kok dois पर मश्याए नहीं है वो qualitative trade है ठीक है यह ज़ाय है ये कई esse quantitative trade है जबके color of skill यह qualitative trade है तो जो graph बनता है वह quantitative trades का बनता है मसलन आप height का कर लोगे या और किसका कर सकते हो और जो भी आप numbers के अंदर जिसके अंदर ले सके मसलन जो tongue rolling के हैं उसके आप देख सकते हो ठीक है उनके numbers आप count कर सकते हैं पर जो ear lobes वाले हैं उनके आप count कर सकते हो ठीक है लेकि वह multiple में नहीं जाते multiple में सिर्फ height आ रही है फिलार हो weight आसकता है weight को आप ले सकते हो so यह हो कि आपका continuously varying trades और अगली lecture के दर हम gene linkage के बारे में पढ़ेंगे और फिर crossing over जो कि हम पीछे वैसे पढ़ चुके हैं पीछे लेक्षर के दर और फिर sex determination तर जाएंगे यह असतर असतर चैप्र को कवर करेंगे हो अस्णक्र को कि आसे House में मोलिकल सेग्वे में हो करेंगे खिरमेंगे और फिरा धिर कर देंगेगे Mexico